नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए चंद्रनाथ का छठा भाग। लेखक शरत चंद्र चट्टोपाध्याय। KATHA MANTHAN में अन्य लेखकों की कहानियाँ तथा उनके उपन्यास सुनने के लिए आप हमारी वेब चैनल के होम पेज पे जाइए, आपको वहाँ सारी लिस्ट मिल जाएगी। तो आप उसमें किसी भी अन्य लेखकों की कहानियाँ और उपन्यास सुन सकते हैं। और कुछ के लिंक मैं कार्ड के द्वारा स्क्रीन पे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे दूंगी, तो आप वहाँ से भी सुन सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं चंद्रनाथ का छठा अध्याय। उपर्युक्त घटना को दो वर्ष बीत गए। इन दो वर्षों में चाहे और कोई बदलाव हुआ हो या ना, पर वृद्ध कैलाश के जीवन में बहुत बड़ा बदलाव हो गया है। जिस दिन उसकी कमला चली गई थी, जिस दिन उसके कमल चरण ने अंतिम सांस लेकर आंखें बंद की थी, उसी दिन कैलाश चंद्र के लिए मानो इस विपुल विश्व ने ही आंखें मूंद ली थी। परंतु सरयू का वह नन्हा सा शिशु उन्हें फिर से उस भूले हुए संसार के स्नेह में जटिल पद पर ले आया। बहुत दिनों के बाद उस दिन फिर उनकी छोटी छोटी आंखों में जल भर आया। उन्होंने आंखें पोंछते हुए कहा, हमारे घर विश्वेश्वर आए हैं। उन दिनों वह बहुत छोटा था। जब कोई उसे विशु कहकर पुकारता तब वह कोई उत्तर नहीं देता, पर हाँ देखता अवश्य था। उस समय तो सरयू की गोद में या लखिया की माँ की गोद में या फिर बिछौने पर ही रहा करता था। पर जिस दिन से उसने चौखट के बाहर पैर निकालना सीख लिया और जिस दिन से वह समझने लगा कि दूध से पानी अच्छा होता है, तब से सरयू को चकमा देकर दुविधा से रहित साफ और मैले सभी प्रकार के बर्तनों में मुंह लगाकर गले तक पानी पीने लगा। जिस दिन से उसे इस बात पर विश्वास हो गया कि अपने कोमल उदर तथा मुख पर कोयले की कालिख या धूल पोत लेने से शरीर की शोभा बढ़ जाती है, उसी दिन से उसने सरयू की गोद छोड़कर कैलाश चंद्र की गोद में दृढ़ रूप से अपने लिए पूरा पूरा स्थान कर लिया। सवेरा होते ही कैलाश चंद्र आवाज देते, विशु। वह आगे बढ़कर बोलता, दादा। कैलाश चंद्र कहते, चलो तो बेटा शंभू मिस्त्री के यहाँ एक बाजी ले। विशु चट हाथ में शतरंज की पोटली उठाकर तुतलाता हुआ कहता, तलो, और दोनों हाथ फैलाकर वृद्ध कैलाश के गले में जोर से लिपट जाता। कैलाश चंद्र को उस समय बहुत अधिक आनंद मिलता। वह सरयू को बुलाकर कहते, बेटी हमारा विशु पक्का खिलाड़ी होगा। सरयू होंठ दबाकर हंसा करती। विशु हाथ में शतरंज की पोटली लेकर वृद्ध कैलाश चंद्र की गोद में चढ़कर शतरंज खेलने के लिए बाहर चला जाता। रास्ते में कोई हंसकर कह बैठता, चाचा जी वृद्धावस्था में ये और दो हाथ निकल आए हैं। वह हंसकर उत्तर देते, हाँ भाई, अब हमारे दोनों हाथों में जोर नहीं रह गया, बिल्कुल सूख गए हैं, इसलिए ये दो नए हाथ निकल आए हैं जिससे संसार वृक्ष से नीचे ना गिर पड़ूं।
तब वह कहता हुआ खिसक जाता, भाई बूढ़े से बात करने में कोई जीत नहीं सकता। शंभू मिश्र के घर में जहाँ बैठकर लोग शतरंज खेलते, वहाँ श्रीमान विश्वेश्वर के लिए भी एक स्थान निर्दिष्ट है। वहीं वह दादी जी की गोद में बैठकर लाल रंग की थैली झुलाया करता और गंभीर भाव से देखता रहता, मानो आवश्यकता होगी तो एक दो चाले वही बतला देगा। हाथी दांत के मोहरे जब दादाजी के हाथ से एक एक करके मारे जाते, तब विश्वेश्वर बड़े उत्साह से उन मोहरों को दोनों हाथों से पेट पर रखकर दबा लिया करता। लाल रंग के वजीर पर उसका सबसे अधिक ध्यान रहता। वह जब तक उसके हाथ में नहीं आ जाता तब तक ललचाई दृष्टि से देखता रहता। प्रकार नए सिरे से कैलाश चंद्र के दिन बीतने लगे। जो पुराने बंधे हुए नियम थे उनमें बाधा पड़ने लगी। पहले की भांति अब उन्हें शतरंज की पोटली का उतना अधिक ध्यान नहीं रहता। अब वह प्रायः घर के किसी कोने में पड़ी रहती। शंभू मिश्र से भी नित्य प्रातःकाल भेंट करने का उन्हें मौका नहीं मिलता। गंगा पांडे के साथ दोपहर का खेलना तो मानो एक प्रकार से अभी बंद ही हो गया था। अब संध्या समय मुकुंद घोष की बैठक में पहले की तरह लोगों का जमावड़ा नहीं होता। मुकुंद घोष भी बुलाते बुलाते हार जाते। प्राय कैलाश चंद्र रात के समय किसी प्रकार उनसे न मिल पाते। उस समय वह दीपक के प्रकाश में बैठकर अपने नए शिष्य को शतरंज खेलना सिखाया करते। कहते, घोड़ा ढाई घर चलता है। विशु गंभीर भाव से कहता, धोया? हाँ गोया गोया। विश्वेश्वर के मन में नया भाव पैदा होता। वह कहता, गाय भी चले। कैलाश चंद्र हाथ हताश होकर प्रतिवाद करते हुए कहते, नहीं बेटा, यह घोड़ा गाड़ी नहीं खींचता, वह दूसरा घोड़ा होता है। यदि सरयू उस समय पास होती तो अपने पुत्र की तेज बुद्धि देखकर मुंह पर आंचल रखकर हंसती हुई चली जाती। विशु अपनी छोटी उंगली से संकेत करके कहता, वह अर्थात वह लाल रंग का वजीर हमें दो। वृद्ध कैलाश चंद्र की समझ में यह बात किसी प्रकार की ना थी कि अधिक चीजों के रहते हुए भी वह लाल रंग के वजीर पर ही इसकी दृष्टि क्यों रहती है। विशु की प्रार्थना ठुकराई नहीं जाती। कैलाश चंद्र पहले तो उसे दो एक दूसरे मोहरे दे करके बुलाने की कोशिश करते, पर विशु था होशियार, किसी प्रकार भूलता ही ना था। उसे समय इच्छा ना होने पर भी मांगी गई वस्तु कैलाश चंद्र उसके हाथ में देकर कहते, देखो बेटा, कहीं खो ना देना। क्यों? वजीर के खो जाने से खेल नहीं चल सकता? नहीं चलता। नहीं बेटा। दादा मंत्री? हाँ बेटा, मंत्री भी। एक दिन भोलानाथ के घर में कथा थी। कैलाश चंद्र ने विशु से कहा, विशु चलो कथा सुनाए। विश्वेश्वर धोती कुर्ता पहनकर माथे पर बिंदी लगाकर बाल संवार कर दादा की गोद में चढ़कर कथा सुनने गया। व्यास जी राजा भरत की कथा बड़े ही करुण कंठ से सुना रहे थे कि किस प्रकार उस वनवासी महापुरुष की गोद में हिरन का बच्चा आपसे आप हो गया। व्यास जी की संपूर्ण कथा सुनकर कैलाश चंद्र विश्वेश्वर को जोर से छाती से लगाकर हाय हाय करके रोने लगे। उनका अंतर तक कांप उठा।
और रो रो करके पुकारने लगे, आओ आओ आओ। वृद्ध कैलाश चंद्र का यह रोना उस भरी सभा में किसी को भी अस्वाभाविक नहीं जान पड़ा, क्योंकि उम्र के साथ साथ सभी लोग कुछ ना कुछ खो गया था। सभी लोगों का हृदय रो रो कर पुकार रहा था। कैलाश चंद्र ने आंसू पहुंचते पहुंचते विश्वेश्वर की गोद में लेकर बोले, चलो बेटा घर चले, बहुत रात हो गई। विश्वेश्वर उनकी गोदी में आ गया। बहुत देर तक एक जगह बैठे बैठे उसे नींद आ रही थी, पर घर आते आते वह रास्ते में ही सो गया। घर पहुंचकर कैलाश चंद्र ने उसे सरयू की गोद में उतारते हुए कहा, लो बेटी, अपनी अमानत लो। सरयू ने देखा आज वृद्ध की आंखें बहुत भारी हो रही हैं। इन दो वर्षों में चंद्रनाथ का अपने घर से के साथ कोई संबंध ही नहीं रहा। जब उन्हें रुपयों की आवश्यकता होती तब वह अपने गुमाश्ते को पत्र लिखते और गुमाश्ता जी उनके लिखे हुए पते पर रुपए भेज देते। हर काली बीच बीच में दुख प्रकट करके पत्र लिखा करती। ब्रज किशोर भी पत्र द्वारा लौट आने का अनुरोध करते। मणिशंकर ने भी एक दो पत्र में लिखा और कि हमारी शारीरिक अवस्था धीरे धीरे खराब हो रही है, इसलिए एक बार तुम्हें देखने की इच्छा है। पहले तो चंद्रनाथ ने इस प्रकार की बातों पर ध्यान नहीं दिया, पर जब हरिबाला ने लिखा कि यदि सुविधा हो तो तुम एक बार यहाँ आ जाओ, मैं तुमसे कुछ बात करना चाहती हूँ, तब चंद्रनाथ बोरिया बिस्तर बांधकर गाड़ी पर सवार हो गए। हरिबाला यदि कुछ कहे, यदि कोई पत्र, कोई हस्तलिपि दिखलावे और उसमें विगत सुख का कोई आभास मिले, कुछ नहीं। फिर भी चंद्रनाथ ने जल्दी से घर आना चाहा, परंतु जिस आशा पर वह इतना बड़ा रास्ता तय करके आए, घर आने पर पूरी नहीं हुई। जब हरिबाला से भेंट हुई तब पूछा, कहो दादी दादी जी क्या कहना चाहती हो? बस तुम्हें देखना चाहती थी और कुछ नहीं। निराश होकर चंद्रनाथ ने कहा, तो फिर क्यों व्यर्थ मुझे इतना कष्ट देकर यहाँ बुलाया? तुम्हारा घर ना आना क्या अच्छा लगता है? इसके बाद हरिबाला ने एक ठंडी सांस लेते हुए कहा, भैया जो कुछ होना था वह तो हो गया, अब फिर गृहस्थी नहीं बसाओगे तो हम लोगों को बहुत दुख होगा। चंद्रनाथ ने विरक्त भाव से मुंह फेरकर कहा, इसके लिए मैं क्या करूं? इस पर मणिशंकर ने हाथ पकड़कर कहा, बेटा मुझे क्षमा करो, उस दिन से मैं जिस आग में जल रहा हूं उसे केवल अंतर्यामी ही जानते हैं। चंद्रनाथ परेशानी में पड़ गए पर कुछ कह न सके। मणिशंकर फिर कहने लगे, अब तुम दूसरा विवाह करके संसार धर्म का पालन करो। मैंने तुम्हारे मन के मुताबिक एक कन्या ढूंढ रखी है, केवल तुम्हारी राय जानने के लिए मैंने अभी तक कोई जवाब नहीं दिया। क्या एक बीवी के मर जाने पर लोग दूसरा विवाह नहीं करते? चंद्रनाथ ने धीरे से कहा, पहले यह समाचार मिल जाए कि पहली पत्नी मर गई है, तब देखा जाएगा। राम राम बेटा, ऐसी बातें मुंह से ना निकालो। चंद्रनाथ चुप रहे। मणिशंकर हठात रो पड़े और बोले, मुझे ख्याल आता है कि मैंने ही तुम्हें संसार त्यागी किया है, मेरा यह दुख मरने पर भी नहीं जाएगा। चंद्रनाथ ने बहुत देर कुछ सोचकर पूछा, कहाँ संबंध तय किया है? मणिशंकर आंसू पहुंचकर उठ बैठे, बोले, कलकत्ते में यदि तुम स्वयं एक बार जाकर देखा हो तो फिर सब ठीक हो जाए। अच्छा, मैं कल चला जाऊंगा।
मणिशंकर ने आशीर्वाद देते हुए कहा, हाँ, ऐसा ही करो। यदि तुम्हें पसंद हो तो मुझे पत्र लिखना, मैं घर के सब लोगों को लेकर कलकत्ते आ जाऊँगा। थोड़ी देर ठहरकर मणिशंकर ने फिर कहा, बेटा चंद्रनाथ, अब मैं बहुत दिनों तक ना जीऊँगा। तुम्हें फिर से संसारी और सुखी देख लूँ तो आनंद से मर सकूँगा। दूसरे दिन चंद्रनाथ कलकत्ते जा पहुँचे। मामा ब्रज किशोर के साथ थे। जब कन्या को देख चुके तब ब्रिज किशोर ने कहा, लड़की तो देखने में बिल्कुल लक्ष्मी जान पड़ती है। चंद्रनाथ ने मुँह फेर लिया, अपना कोई मत प्रकट नहीं किया। फिर स्टेशन आकर टिकट लेकर दोनों आदमी गाड़ी पर सवार हुए। ब्रिज किशोर ने पूछा, क्यों बेटा, पसंद तो है ना? चंद्रनाथ ने सिर सिर हिलाकर कहा, नहीं। ब्रज किशोर मानो आकाश से नीचे गिर पड़े। उन्होंने कहा, ऐसी सुंदर लड़की फिर भी तुम्हें पसंद ना आई? चंद्रनाथ ने सिर हिलाकर कहा, नहीं। ब्रज किशोर मन ही मन सोचने लगे। उन्होंने सरयू को नहीं देखा था। इसके बाद निर्दिष्ट स्टेशन पर गाड़ी ठहरी और ब्रिज किशोर उतर पड़े। चंद्रनाथ ने इलाहाबाद का टिकट लिया था। ब्रिज किशोर ने पूछा, तब फिर तुम कितने दिनों में लौटोगे? चंद्रनाथ ने कहा, चाचा जी से मेरा प्रणाम बोलकर कहिएगा कि जल्दी लौटने की मेरी इच्छा नहीं। वापस लौटकर ब्रज किशोर ने ये बात मणिशंकर को बता दी। मणिशंकर ने ये सब बातें सुनकर माथा ठोकर कहा, अब जो होगा सो देखा जाएगा। जैसे ही मेरा शरीर ठीक होगा मैं खुद ही जाकर काशी से बहू को ले आऊँगा। व्यर्थ समाज के डर से लंबे समय तक नरक ना भोगा जाएगा। और फिर समाज है कौन? हम स्वयं ही तो समाज है। हर काले ने यह सुनकर दांत पिसते हुए कहा, बूढ़ा मरने के पहले सठिया गया है। फिर गुमाश्ते को बुलाकर पूछा, चंद्रनाथ से क्या क्या बात हुई? मुझसे तो केवल यही पूछा था कि आज तक कितना रुपया काशी भेजा गया है। बस यही पूछा और कुछ नहीं। हर काली मुँह बनाकर चली गई। चंद्रनाथ ने लिया तो था इलाहाबाद का टिकट, पर रास्ते में ये विचार बदल लिया और पहुँच गए काशी। चंद्रनाथ के साथ जो दो नौकर गए थे, उन्होंने किराए की घोड़ा गाड़ी ठीक की और उस पर माल असबाब आदि लाद दिया, पर चंद्रनाथ उस पर नहीं बैठे। नौकरों को डाक बंगले में इंतज़ार करने की आज्ञा देकर पैदल ही अन्य मार्ग में चल पड़े। रास्ता चलते हुए उन्हें कष्ट हो रहा था, मुँह सूखा हुआ था, चेहरे का रंग उतरा हुआ। जब वह कदम आगे बढ़ाते थे तब उन्हें ऐसा जान पड़ता कि मानो उनका हर कदम स्वयं ही उन्हीं की छाती पर पड़ रहा है। फिर भी वह किसी प्रकार चलते ही गए, रुके नहीं। धीरे धीरे हरिदयाल के घर की दूरी कम होने लगी। इन सभी रास्तों से वह विशेष परिचित थे। गली के मोड़ पर उनकी पहचानी हुई छोटी सी दुकान ज्यों की त्यों पड़ी थी। उस मकान दुकान का मालिक ठीक उतनी ही बड़ी तोंद लिए हुए मोड़े पर बैठा पकौड़ियाँ बना रहा था। चंद्रनाथ जरा खड़े हो गए। दुकानदार ने उनकी ओर देखा, पर साहब लोगों की पोशाक पहने हुए आदमी से वह पकौड़ी खरीदने का अनुरोध न कर सका। उनकी ओर एक बार देखकर फिर अपना काम करने लगा। चंद्रनाथ आगे चले, पर मोड़ घूमने के बाद उनका पैर किसी प्रकार आगे ही न बढ़ता था।
काशी की उस संकरी गली में मानो नाम को भी हवा ना थी। उन्हें सांस तक लेने में कष्ट हो रहा था। वह दो एक कदम आगे चलते और फिर खड़े हो जाते, फिर चलते, फिर रुक जाते। रास्ता किसी प्रकार समाप्त ही ना होता था। मन में यही चाहते थे कि किसी प्रकार यह रास्ता समाप्त ना हो। सोचते थे कि रास्ता समाप्त हो जाने पर ना जाने क्या देखने को मिलेगा। इसके बाद वे हरिदयाल के मकान के सामने पहुंचकर खड़े हो गए। बहुत देर तक खड़े रहे। उन्होंने पुकारना चाहा पर गला सूख रहा था। आखिर रुके हुए स्वर और टूटे हुए शब्दों में पुकारा और पुकार कर रुक गए। घड़ी निकाल कर देखी नौ बज चुके थे। फिर साहस करके पुकारा, पंडित हरिदयाल जी! कोई उत्तर ना मिला। जो लोग रास्ते में चल रहे थे उन्होंने चंद्रनाथ की साहबी पोशाक को पलट कर देखा। चंद्रनाथ ने फिर पुकारा, पंडित हरिदयाल जी! इस बार अंदर से किसी स्त्री ने उत्तर दिया, पंडित जी घर में नहीं है। जिसने उत्तर दिया वह एक बंगालीन दासी थी। दासी बाहर द्वार तक आई और चंद्रनाथ की साहबी पोशाक में देखकर दरवाजे की आड़ में छिप गई। पर जब उसने उन्हें मातृभाषा में ही बातें करते सुना तब वह डरकर भागी नहीं। आड़ में से ही बोली, वह घर में नहीं है। कब तक आएंगे? दोपहर तक। चंद्रनाथ मकान के अंदर चले गए। आनंद, लज्जा और शंका तीनों के मिलन से उनका कलेजा अंदर से कांप उठा। समझते थे कि अंदर सरयू है, परंतु अंदर पहुंचने पर उन्हें कोई दिखाई नहीं दिया। उन्होंने पूछा, क्या इस घर में और कोई नहीं है? नहीं। वे लोग कहाँ हैं? कौन? एक स्त्री। एक एक यहाँ तो मेरे सिवा कोई नहीं रहता। एक छोटा लड़का था ना? नहीं, यहाँ तो और कोई नहीं है। चंद्रनाथ ने पीढ़े पर बैठकर कहा, तो फिर वे लोग कहाँ गए? दासी चिंता में पड़ गई। उसने कहा, जी नहीं, यहाँ तो कोई नहीं रहता। पंडा जी रहते और मैं रहती हूँ। इधर तो एक महीने से यहाँ कोई यजमान भी नहीं आया। चंद्रनाथ स्तब्ध होकर जमीन की ओर देखते रहे। उनके मन में जो बातें उठ रही थी उन्हें अंतर्यामी ही जानते थे। परंतु बहुत देर के बाद उन्होंने फिर पूछा, तुम यहाँ कितने दिन से हो? कोई डेढ़ बरस से। फिर भी तुमने यहाँ किसी को नहीं देखा? एक गोरी स्त्री थी और उसकी गोद में एक छोटा सा लड़का या लड़की, या फिर केवल वह स्त्री ही हो। क्या तुमने उसे नहीं देखा? जी नहीं, मैंने तो किसी को ना देखा। किसी से उन लोगों का जिक्र भी सुना हो? जी नहीं। चंद्रनाथ ने फिर कोई और बात नहीं पूछी। वह चुपचाप बैठकर हरिदयाल के आने की प्रतीक्षा करने लगे। उन्होंने अच्छी तरह समझ लिया कि अब सरयू इस संसार में नहीं है। फिर भी वह यह बात अपने कानों से सुन लेना चाहते थे, इसलिए वहां बैठे रहे। पर वहां एक एक मिनट बरस के समान जान पड़ने लगा। दोपहर के बाद हरिदयाल घर आए। पहले तो चंद्रनाथ को देखकर वह चकित हुए, फिर रूखे स्वर में बोले, चंद्र बाबू आप हैं? कहिए कब आए? चंद्रनाथ ने भरे गले में कहा, बहुत देर हुई। वे लोग कहाँ हैं? वे लोग? अच्छा अच्छा, वे लोग। चंद्रनाथ कांपते हुए उठ खड़े हुए। जोर लगाकर उन्होंने अपने आप को संभाला और पूछा, कब मरी? कौन कब मरी?
चंद्रनाथ ने भरे गले से चिढ़ाकर पूछा, अरे सरयू कब मरी? हरिदयाल ने अब उनकी बात समझी। उन्होंने कहा, वह मरी नहीं अच्छी तरह से। कहाँ है? कैलाश चाचा के घर। वह कहाँ रहते हैं? जहाँ यह गली समाप्त होती है वहीं कटहल के पेड़ के नीचे उनका मकान है। चंद्रनाथ सिर पकड़कर बैठ गए। बहुत देर तक चुपचाप बैठे रहने के बाद उन्होंने शांत भाव से पूछा, वह यहाँ क्यों नहीं है? हरिदयाल, मैंने कोई बुरा काम तो किया नहीं है, व्यर्थ लज्जित होने की कोई आवश्यकता नहीं है। और तब साहस करके कहा, आप भी जिसे अपने घर में जगह न दे सके उसे मैं कैसे रखता? मुझे भी तो चार आदमियों से काम पड़ता है। चंद्रनाथ ने समझ लिया कि हरिदयाल का कहना बहुत कुछ ठीक था। फिर कुछ सोचकर पूछा, वह कैलाश चाचा के घर कैसे गई? वह उसे स्वयं ले गए। वह कौन है? यही काशी के रहने वाले एक दुखी ब्राह्मण है। सरयू ने पहले से जानती थी? हाँ, बहुत अच्छी तरह से। उनकी अवस्था कितनी है? हरिदयाल ने मनी मन हंसकर कहा, मैं समझता हूँ कि कोई साठ बरस की होगी। वह सरयू को लड़की समान मानते हैं। वहाँ और कौन रहता है? एक दासी है, सरयू और विशु। विशु कौन है? सरयू का लड़का। चंद्रनाथ उठ खड़े हो गए और बोले, अच्छा तो मैं अब चलता हूँ। हरिदयाल ने उन्हें नहीं रोका। वह धीरे धीरे बाहर निकले। जहाँ गली समाप्त होती थी वहां पहुंचकर उन्होंने एक आदमी से पूछा, आप जानते हैं कैलाश चाचा के किस मकान में रहते हैं? उसने उंगली से मकान की ओर संकेत किया। चंद्रनाथ एकदम भीतर जा पहुंचे। उन्हें सामने और कोई तो दिखाई नहीं दिया। हाँ, बरामदे में एक हष्ट पुष्ट और सुंदर बालक एक थाली में जल लिए अपना शरीर उससे भिगो रहा था तथा बीच बीच में बड़े आनंद और संतोष से देख रहा था कि थाली में पड़ने वाली छाया किस प्रकार रह रहकर कांप रही है और हंस हंसकर उपहास कर रही है। चंद्रनाथ ने चट से बालक को गोद में उठा लिया और फिर कमरे में प्रवेश किया। बालक ने आश्चर्य या भय का कोई चिन्ह नहीं किया। जान पड़ता है कि किसी अपरिचित की गोद में जाना उसके लिए कोई नई बात नहीं है। उसने चंद्रनाथ की नाक पर अपना छोटा सा कोमल हाथ रखकर पूछा, तुम कौन हो? चंद्रनाथ ने बहुत स्नेह से उसका मुंह चूमकर कहा, हम बाबूजी हैं। बाबूजी? हाँ बाबूजी। और तुम कौन हो? मैं बीतू। चंद्रनाथ ने अपनी घड़ी और चैन उतार उतार कर उसके गले में पहना दी और जेब में से चाकू, पेंसिल, मनी बैग जो पाया सब निकालकर उसके हाथों में दे दिया। अब ढूंढने पर उन्हें अपने पास कोई ऐसी चीज नहीं मिली जो वह अपने पुत्र के हाथों में दे सकते। बहुत सी चीजें एक ही साथ पाकर विशु पुलकित हो गया। बोला, बाबूजी। चंद्रनाथ ने उसका छोटा सा मुंह अपने मुंह में लेकर मिलाकर कहा, बेटा। इतने में लखिया की मां ने आफत मचा दी। उसने एकाएक खिड़की में से देखा कि एक साहब बहादुर घर में घुस आए हैं और विशु को गोद में लिए इधर उधर घूम रहे हैं। वह सांस रोककर एकदम रसोई घर में दौड़ी। घर में कैलाश चंद्र नहीं थे। बहुत दिनों बाद आज वह विश्वनाथ जी के दर्शन करने गए थे। अभी थोड़ी देर पहले सरयू भी दर्शन करके आई थी और रसोई घर में रसोई बना रही थी। लखिया की माँ ने वहां पहुंचकर हाफते हुए कहा, माँ जी क्या है री? लखिया की माँ ने उसी प्रकार हाफते हुए कहा, घर में एक साहब आया है और वह विशु को गोद में लेकर घूम रहा है।
सरयू चकित होकर बोली, अरे पर है कौन? कहती हुई उठकर दरवाजे की ओर से उसने देखना चाहा, पर देख ना सकी। सरयू ने उसकी बात नहीं मानी, उसे विश्वास नहीं हुआ। कुछ और आगे बढ़कर देखा कि लखिया की माँ जो कह रही थी वह झूठ नहीं है। साहब की पोशाक पहने हुए एक आदमी घूम रहा है और विश्वेश्वर से बातें कर रहा है। वह साहस करके खिड़की के पास पहुँची और छाया देखकर ही पहचान लेती, जिनको उनके आँखों के सामने देखकर क्यों ना पहचानती। उसने पहचान लिया कि मेरे पति चंद्रनाथ हैं। सरयू चट पास जा पहुँची और गले में आंचल डालकर पैरों पर सिर रखकर प्रणाम करके सामने खड़ी हो गई। चंद्रनाथ ने पुकारा, सरयू।